फ्रेंड्स, जैसे कि आपने स्क्रीन पे देखा, हमारे पास हेवल्स की सेलो वेल टाइप मोटर है और ये एल टाइप में आती है। इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि इसमें बार बार पानी भरना पड़ता है, तब जाकर ये पानी उठाती है। तो हम इसको चेक करेंगे ऐसा इसमें क्यों हो रहा है और क्या वजह है जो इसमें बार बार हमें पानी डालना पड़ रहा है। इसको हम सही करेंगे और इसमें देखेंगे हम इसका जो एनआरवी होता है वो ख़राब है, ये मिलेगा या नहीं मिलेगा, और अगर नहीं मिलेगा तो हम आपको एडजस्ट करके बताएंगे इसमें आप सादा वाला एनआरवी कैसे डाल सकते हैं। करना कुछ नहीं है, छोटा सा वीडियो है, पूरा देखें, ध्यान से देखें, काफ़ी अच्छी नॉलेज आपको इसमें मिलने वाली है, क्योंकि आपके साथ भी कभी ना कभी ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Technical Samay। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये हमारे पास हेवल्स की सेलो वेल टाइप में सिंगल एम्पलर की मोटर है, जिसके आरपीएम 2880 आरपीएम है और इसमें ये, इसमें चार बोल्ट हैं इनलेट के, जो जहाँ से पानी खींचेगी। तो यहाँ पर एनआरवी लगी हुई होती है। ये पेच हमने खोल दिए हैं और पेचों को जब हम हटाएंगे तो आप यहाँ देखेंगे कि जो ये एनआरवी है, नॉन रिटर्न वाल, जिसको हम चेक वाल भी बोलते हैं, तो ये यहाँ पर हट जाएगा। तो यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है इसके ऊपर एक वाशर लगा हुआ होता है वजन के लिए लोहे का, लेकिन रबड़ ऊपर से उसमें रबड़ कवर होती है, लोहे का होता है इसमें लगा हुआ है, लेकिन वो क्या है कि इसमें हट चुका है। और हटने का कारण ये है कि इसमें लोहे के कुछ लॉक्स होते हैं जो लॉक गल गए हैं पानी की वजह से। ये वाला टुकड़ा है, आप यहाँ देखें, आ, इसके ऊपर रहता है, मैं आपको दिखाऊंगा आगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से ये रहता है, ये यहाँ से हट गया है, इसलिए इसने वर्क करना बंद कर दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें देखेंगे, पहले मार्केट में हम ट्राई करेंगे। तो हमने मार्केट में ट्राई किया तो हमें ये नहीं मिला, और क्योंकि इसके मॉडल कम ही आते हैं तो नहीं मिला। तो हम क्या करेंगे, इसमें हम अपना सादा सिस्टम जो मतलब आधा एचपी में आता है एनआरबी, आप नीचे देख रहे हैं रखा हुआ है ये वाला, तो इसको सेट करने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कैसे ये सेट होता है। तो आप अगर आपको नया मिल जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप उसको चेंज कर सकते हैं, लेकिन नया नहीं मिलता है अधिकतर इस एस मॉडल के, बहुत ही कम चांस होते हैं जो मिल जाता है। तो आप यहाँ देखें, तो यहाँ पर आप जब देख रहे हैं तो ये इस तरीके से हम लगाएंगे तो इसके सुराख आउट है और ये सेट नहीं बैठेगा। लेकिन हम इसको कैसे सेट बैठा सकते हैं, तो इसके लिए आप ये वीडियो पूरा देखें, मतलब स्क्रिप्ट ना करें बिल्कुल भी। अगर स्क्रिप्ट करेंगे तो प्रॉब्लम होएगी आपको, तो कुछ समझ में नहीं आएगा आपको। तो आप यहाँ देखें, हमें क्या करना है कि हमें इसमें इसको इस तरीके से रख के इसके निशान लेने हैं और निशान लेके इसकी गोल कटिंग करनी है। जो एनआरवी है हमारी ये वाली, इसको इसके अंदर जो गोल फिक्स आ जाए, इसके अंदर बिल्कुल फिक्स आ जाए। आप किसी भी चीज़ से इसके आकार नाप सकते हैं, या फिर इसके अलावा इसमें एक रबड़ का वासर है मेरे पास, उससे हम इसका आकार नापेंगे। उससे पहले मैं थोड़ा सा इसको कट कर लेता हूँ इस तरीके से, और इस साइज़ का ये हमें बिल्कुल कट करना है। तो आप फनर से आप इसको इजीली कट कर पाएंगे, लेकिन केयरफुली करें, क्योंकि अगर आप ध्यान से नहीं करेंगे तो हाथ में फनर वगैरह लग सकता है। तो यहाँ पर हमने इसको कट कर लिया है, लेकिन अभी इसका बिल्कुल एग्जैक्ट साइज़ नहीं हुआ है। और इस तरीके से हम इसको लगाएंगे, इसमें आगे पीछे दो वाशर लगाएंगे, लेकिन अभी ये एग्जैक्ट नहीं हुआ है। तो एग्जैक्ट करने के लिए हमें क्या करना होगा, तो आप यहाँ देखें जो ये रबड़ का वाशर है इसके साइज़ का हम इससे मार्क कर लेंगे और मार्क करने पर उस मार्क से हम इसको कट करेंगे इस तरीके से। आप यहाँ देखें उसी साइज़ से आपको ये काटना है। तो मैं यहाँ पर इसको वीडियो को फॉरवर्ड किया है और थोड़ा केयरफुली करें क्योंकि लगने के चांस हो सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसको मार्क करके इसका निशान ले सकते हैं और इस तरीके से इसको बिल्कुल गोल कट कर लें। और ये जो वाशर हैं अलग से भी आपको मिल जाएंगे या फिर इसके साथ जो वाशर आते हैं उनको भी आप कट कर सकते हैं राउंड में। लेकिन नल वाले की दुकान पे जो वहाँ प्लम्बर का सामान हमें मिलता है, टूटी वगैरह, वहाँ पर ये वाशर हमें इजीली मिल जाते हैं रबड़ के। तो दो वाशर हम ले लें और इनको आगे पीछे इसके लगा दें और इसको गोल कट कर दें। उसके बाद हम देखेंगे इसको अंदर इसके सेट करके और मैं कंप्लीट आपको फिट करके भी इसको दिखाऊंगा। तो आप यहाँ देखें मैंने बिल्कुल गोल इसकी कट कटिंग कर दी है, आप यहाँ देख सकते हैं ये कट गया है। और आप यहाँ देखें अब हम इसको अंदर इसके सेट करेंगे। तो अंदर सेट करने से पहले एक वाशर अंदर लगेगा और एक वाशर जो है बाहर लगेगा। आप यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से ये सेट हो जाएगा। अंदर बाहर वाशर ज़रूर लगाएं, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और दोस्तों आप यहाँ देखें, यहाँ पर हम जो ये वाशर लगाएंगे इसके अंदर एक बाहर लगाएंगे इस तरीके से, आप यहाँ देख सकते हैं। और इसके बाद हम क्या करेंगे, जब इसको कसेंगे तो इसके जो पेच हैं जो हमने खोले हैं इनमें ग्रीस ज़रूर लगाएं। इनमें ग्रीस लगाने का ये फ़ायदा है कि अगली बार जब आप कभी भी इसको खोलेंगे तो खुलने के चांस आसान होते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हम इनको खोलते हैं तो ये टूट जाते हैं, लेकिन अगर आप ग्रीस लगाकर इनको टाइट कसेंगे तो ये इजीली आपके खुल जाएंगे। ये हमेशा Pani Ki motor में जो भी बोल्ट वगैरह कसते हैं तो हम इस तरीके से कसें या फिर कूलर में जो कसते हैं इसी तरीके से कसेंगे तो वो बोल्ट आसानी से खुलने के चांस होते हैं। तो आप यहाँ देखें मैंने इसमें एनआरबी लगा दी है, आपने देख लिया, आगे पीछे एक वाशर लगाया है और इनको अच्छे से हम टाइट कर देंगे। इसके बाद ये प्रॉब्लम हमें पानी भरने की नहीं आएगी। और आप इसमें पता कैसे लगाएंगे कि हमारा एनआरबी ठीक है, तो आपको कुछ नहीं करना है। ऊपर वाला जो पाइप है इसमें जिसमें से पानी फेंकता है उसमें एक पाइप जोड़कर ऊपर से पानी डालें। अगर नीचे पानी टपकेगा नीचे वाले पाइप से तो समझिए आपका NRB non return valve check valve जो भी है ये ख़राब हो चुका है या फिर इसमें कुछ आ चुका है। तो आप इसको खोल के चेक करें, उसके बाद आपको इसमें पानी नहीं भरना पड़ेगा, आपकी मोटर बिल्कुल ओके हो जाएगी। तो आप यहाँ इस तरीके से इसको सही कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत हमें इसमें नहीं आई है।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा मैंने आपको इस हैवल्स की मोटर में जो इसका एनआरवी नॉन रिटर्न वाल जो होता है उसको चेंज करके बताया। आप भी इस तरीके से कर सकते हैं अगर नहीं मिलता है तो। अगर मिल जाता है तो आप इजीली चेंज कर लेंगे। उसके बाद इसमें आपको पानी बार बार नहीं डालना पड़ेगा, क्योंकि जो ये एल टाइप मोटर होती है इनमें अगर इसकी एनआरवी ख़राब हो जाती है तो ये क्या है कि इस पानी नहीं उठाती, तो तब तक आपको इसके हेड के अंदर पानी डालना पड़ेगा। लेकिन जो वी टाइप की मोटर होती है जिनके दोनों पाइप ऊपर होते हैं उनमें ऐसा सिस्टम नहीं है, उनमें पानी हेड में इतना रहता है और उनकी वैक्यूम जो बनती है वो बिना पानी भरे खींच लेती है। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर जरूर करें और इसी तरह की नॉलेज वाली वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूंगा। मिलेंगे आपसे फिर नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।